Hello class, selection mind academy में आपका स्वागत है। आपको ये तो पता ही होगा कि हमारे देश की जनसंख्या के साथ साथ देश में बेरोजगारी भी निरंतर बढ़ती जा रही है और इस बढ़ती बेरोजगारी का कारण हमारी शिक्षा नीति भी बताई जा रही है। तो इस शिक्षा नीति में कई कमियां थीं, जिन कमियों को दूर करके हमारी सरकार ने एक नई शिक्षा नीति लाई और इस शिक्षा नीति को नई शिक्षा नीति 2020 का नाम दिया गया। आज हम इस नई शिक्षा नीति के कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को जानेंगे। शिक्षा नीति 2020 भारत की तीसरी शिक्षा नीति है। बात करें पहली शिक्षा नीति की तो यह 1968 में आई थी और दूसरी शिक्षा नीति 1986 में आई थी। इसके अगर हम मंत्रालय की बात करें तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन यह विषय आता है। इसका नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। नई शिक्षा नीति 2020 के अगर प्रारूप की बात करें तो इसे कस्तूरी रंगन समिति द्वारा तैयार किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, जो कि इसरो के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं। सबसे महत्वपूर्ण बदलाव इसके बजट में किया गया है, जो अभी तक 2 से 3% था, उसे बढ़ाकर अब 6% तक कर दिया गया है। बात करें स्कूल एजुकेशन की तो पहले यह 10+2 था, अब यह 5+3+3+4, 5 3 3 4 हो गया है। इसे हम चित्र के माध्यम से आसानी से समझेंगे। जैसे ये पुराना सिस्टम है 10+2, ये नया सिस्टम है 5 3 3 4। अगर 5 की बात करें जो शुरू का है फाउंडेशन कहलाएगा और प्री प्राइमरी स्कूल भी इसे कहेंगे। जो ये शुरू के 3 साल हैं तो ये आंगनबाड़ी प्री स्कूलिंग कहलाएगा और क्लास फर्स्ट एंड सेकंड ये इस 2 साल में आएगा, मतलब फर्स्ट एंड सेकंड साथ में 3 साल प्राइमरी के। क्लास 3, 4, 5 ये आएगा प्रिपरेटरी क्लास में और क्लास 6, 7, 8 ये आएगा मिडिल स्टेज माध्यमिक शिक्षा। उसके बाद 9, 10, 11, 12 ये आएगा सेकेंडरी स्टेज में।
Under graduation policy मतलब आप किसी कारण से अपने कॉलेज की पढ़ाई को छोड़ देते हैं तो आपके सालों का, ईयर्स का नुकसान नहीं होगा। इसे multiple entry and exit option कहा गया। अगर आप पहले साल में छोड़ते हैं तो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। अगर आप 2 साल की पढ़ाई करने के बाद छोड़ते हैं तो एडवांस डिप्लोमा आपको मिलेगा। अगर 3 साल का तो डिग्री और 4 साल का करते हैं तो bachelor degree with research. Post graduation policy की अगर बात करें तो इसे 3 भागों में बांटा गया है। फर्स्ट 2 इयर्स का, दूसरा 1 ईयर का, तीसरा 5 इयर्स। अगर इनकी हम डिटेल में बात करें तो 2 साल का उनके लिए जिन्होंने 3 साल का ग्रेजुएशन कोर्स किया है, 1 साल का उनके लिए जिन्होंने 4 साल का ग्रेजुएशन कोर्स किया है, और 5 साल के कोर्स में आप ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों साथ में कर सकते हैं। एक बात मैं आपको और बता दूं कि अब एमफिल को समाप्त करने की बात की जा रही है और इसके बाद आप डायरेक्ट पीएचडी कर सकते हैं। मतलब आप पोस्ट ग्रेजुएशन के डायरेक्ट बाद पीएचडी कर सकते हैं, एमफिल करने की ज़रूरत नहीं है। लैंग्वेज, अगर आप किसी कॉल सेंटर में कॉल करते हैं तो सबसे पहले आपसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जाता है। मतलब ये है कि भाषा हमारे शिक्षा की सबसे महत्वपूर्ण इकाई है। हमारी नई शिक्षा नीति में त्रिभाषा फॉर्मूला को अपनाया गया है। 5वीं तक मातृभाषा, अगर संभव हो सके तो 8वीं तक। इसके अलावा एक अन्य स्थानीय भाषा या किसी भी अपने मर्जी से भाषा का चयन करना होगा। 9वीं के बाद, कक्षा 9 के बाद विदेशी भाषा को भी आप पढ़ सकते हैं। इसे हम 5 3 3 4 के रूप में समझते हैं। 5 में क्लास 1 और 2 था, 3 में 3 4 5 था। मतलब यहाँ तक आपको मातृभाषा में पढ़ाई करनी होगी और उसके बाद यहाँ से मतलब लास्ट के जो 4 हैं 9 से आप विदेशी भाषा को भी पढ़ सकते हैं। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल की शक्ति को और बढ़ाया जाएगा। 25% से 100% तक की स्कॉलरशिप निजी स्कूलों को अपने 50% स्टूडेंट्स को देनी ही होगी। बोर्ड परीक्षाओं में भी समय समय पर परिवर्तन होते रहे हैं। अब कक्षा 10वीं और कक्षा 12वीं बोर्ड परीक्षाएं होंगी और ये साल में 2 बार आयोजित होंगी, जिसे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के रूप में लिया जाएगा।
साथियों, आपने सिंगल विंडो कॉन्सेप्ट के बारे में भी सुना होगा और आपने जीएसटी के बारे में भी सुना होगा। सिंगल विंडो कॉन्सेप्ट में कई विभागों को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाता है ताकि व्यापारियों को होने वाली असुविधाओं को दूर किया जा सके। उसी तरह कर व्यवस्था को आसान करने के लिए कई करों को एक करके जीएसटी कर बनाया गया। उसी तरह एयरफोर्स, नेवी और आर्मी को रेगुलेट करने के लिए एक सिंगल बॉडी बनाई गई जिसे CDS chief of defence staff के नाम से जाना गया, जो वर्तमान में विपिन रावत जी हैं। उसी तरह शिक्षा के क्षेत्र में UGC, AICTE और NCTE के लिए एक सिंगल रेगुलेटर बॉडी बनाई जाएगी। व्यावसायिक शिक्षा छात्रों को कक्षा 6 से मिलना प्रारंभ हो जाएगी। इसमें 10 दिन की इंटर्नशिप करना अनिवार्य होगा। बात करें इसके महत्व की तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कक्षा 12वीं के बाद अपनी शिक्षा को नियमित नहीं कर पाते हैं, उनके पास व्यवसाय के अवसर कम हो जाते हैं। व्यावसायिक शिक्षा के माध्यम से वो अपना विकास आर्टिस्ट मतलब कला के क्षेत्र में, गार्डनिंग मतलब बागवानी के क्षेत्र में, कंप्यूटर के क्षेत्र में भी अपना विकास कर सकते हैं।